हेलो दोस्तों, आज अगेन बात करेंगे एक और स्मॉल कैप स्टॉक के बारे में जो कि केमिकल इंडस्ट्री से बिलोंग करता है एंड फ्यूचर में काफ़ी अच्छे उसके आउटलुक नज़र आते हैं। एज वो नॉर्मल कमोडिटी बिजनेस से वैल्यू एडेड प्रोजेक्ट के अंदर शिफ्ट होता हुआ जा रहा है, साथ ही साथ अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से कम पे ट्रेड करता हुआ नज़र आ रहा है। साथ ही नेग्लिजिबल डेट है कंपनी के ऊपर एंड लगातार अपने रेवेन्यू को ग्रो कर पाने में कैपेबल है। स्टॉक का नाम अगर देखें तो स्टॉक का नाम है अल्ट्रामेराइन एंड पिगमेंट्स। ये कंपनी पिगमेंट्स बनाती है एंड पिगमेंट्स जनरली दो टाइप के होते हैं, organic pigment and inorganic pigment. And वो फर्दर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्ट को कलर करने में काम आते हैं। एज जो पिगमेंट होते हैं जो नियरली इनसॉल्यूबल होते हैं वाटर के अंदर, एंड ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट जैसे कि पीवीसी है, कपड़े हैं, रबड़ है, पेंसिल है और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट्स को कलर करने के अंदर काम आते हैं। इसके साथ साथ ये कंपनी सरफेक्टेंट भी बनाती है। इसके साथ साथ आईटी इनेबल्ड सर्विस मीन्स छोटा मोटा आईटी का काम भी ये लोग करते हैं। अब अगर बात करें इनके रेवेन्यू डिवीजन की तो जो पिगमेंट है उससे 26% का रेवेन्यू आता है, सरफेक्टेंट डिवीजन से 66% का रेवेन्यू आता है एंड आईटी डिवीजन से ओनली 8% का रेवेन्यू आता है। फ्री कैश फ्लो की अगर बात करें तो 9.55 करोड़ का free cash flow last year company ने जनरेट किया है। एंड कंपनी के अगर मार्केट कैप की बात करें तो 1000 करोड़ मार्केट कैप की कंपनी है। प्लेजिंग के परसेंटेज की बात करें तो प्रमोटर्स की साइड से कोई स्टॉक प्लेज नहीं है। इंट्रिंसिक वैल्यू देखें तो वो अराउंड 400 के आसपास दिखती है, जबकि स्टॉक करंटली अराउंड 350 के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। लास्ट 10 साल का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी 18% से ऊपर नजर आता है and price to sales ratio, ratio भी 2 से नीचे का है। अब अगर लास्ट एक साल के इसके रिटर्न देखे जाए तो वो नेगेटिव में 27% के दिखते हैं एंड अगर इसके ऑल टाइम के रिटर्न देखे जाए तो वो काफ़ी अच्छे हैं, अराउंड 2000% से भी ज़्यादा के पर रिटर्न इस स्टॉक ने बना के दिए हैं। करंटली ये अपने ऑल टाइम हाई से अराउंड 25% के डिस्काउंट पे करंटली अवेलेबल है। साथ ही कंपनी का अगर रेवेन्यू देखें तो लगातार आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में देखने को मिलेगा। प्रॉफिट आप देखेंगे तो प्रॉफिट के अंदर भी 2018 में जहां कंपनी 43 करोड़ का रेवेन्यू प्रॉफिट जनरेट करती थी, 2019 के बाद से वो अराउंड 55 करोड़ के आसपास एक कंसिस्टेंट लेवल पे देखने को मिल रहा है। इसके पीछे दो रीज़न है। ये पहला रीज़न ये कि कंपनी लगातार एक्सपेंड कर रही है तो उसके अंदर कंपनी के पैसे खर्च होते हैं, जिससे कि वो चीज़ नेट प्रॉफिट के अंदर नहीं आ पाती है। साथ ही साथ वो चीज़ आर ओ सी ई के अंदर भी नहीं आ पाती है। इस वजह से आप देखेंगे कि कंपनी का आर ओ सी ई भी अराउंड 11% के आसपास नज़र आएगा, क्योंकि कंपनी लगातार एक्सपेंडिंग के अंदर खर्च कर रही है, इस वजह से वो चीज़ नेट प्रॉफिट में रिफ्लेक्ट नहीं होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं कंपनी का जो मेन फोकस है वो वैल्यू एडेड प्रोजेक्ट प्रोडक्ट्स बनाने पे है, साथ ही साथ जो अपनी एग्जिस्टिंग कैपेसिटी है उसको एक्सपैंड करना भी है। जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट होंगे वो कॉस्मेटिक्स से रिलेटेड होंगे, पर्सनल केयर से रिलेटेड होंगे एंड हेल्थ केयर से रिलेटेड होंगे।
वो चीज़ आपको नेटवर्थ में देखने को मिल जाएगी। जैसे कि कंपनी की नेटवर्थ 2021 में 461 करोड़ थी, तो वो लगातार लग, लगभग यहाँ से डबल हुई है। 2022 के अंदर 860 करोड़ की कंपनी की नेटवर्थ हुई है। इसके पीछे रीज़न ये है कि प्रॉफिट इंक्रीज नहीं हुआ है बट नेटवर्थ इंक्रीज हुई है, क्योंकि कंपनी ने वैल्यू एडेड प्रोडक्ट है वो ऐड किए हैं, प्लस अपनी जो कैपेसिटी है उसको भी एक्सपैंड किया है। तो ये रीज़न है कि वो चीज़ें नेट प्रॉफिट में नहीं दिखती है, बट कंपनी एक प्रॉफिटेबल कंपनी है। अगर इन्वेस्टमेंट की बात करी जाए तो प्रमोटर ने ये जो इनके प्रमोटर है उन्होंने थिरुमलाई केमिकल नाम की एक कंपनी है जो कि अराउंड 2200 करोड़ की कंपनी है, उसके अंदर 20% का स्टेक रखते हैं। तो 20% का स्टेक रखने का मतलब ये है अराउंड 544 करोड़ का अराउंड इनकी वैल्यू इसमें ऐड हो जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं थिरुमलाई केमिकल का अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि अराउंड 41%, 41.98% प्रमोटर के पास दिखता है, जिसमें अगर आप उसे फर्दर एक्सपेंड करेंगे तो अल्ट्रामेराइन एंड पिगमेंट्स के पास अराउंड 20% का स्टेक नज़र आता है, जो कि ये इन्वेस्टमेंट कंपनी ने जून 2020 में किया था। जून 2020 से लगातार इनका ये जो इन्वेस्टमेंट है बना हुआ है एंड इसकी वैल्यू अराउंड 544 करोड़ के आसपास आती है। तो इवेंचुअली वही वो वैल्यू भी इनके मार्केट कैप में ऐड होनी चाहिए। उस हिसाब से भी कंपनी का जो वैल्यूएशन है करंटली काफ़ी अंडर वैल्यूड नज़र आता है। साथ में कंपनी का जो शिफ्ट है वैल्यू एडेड प्रोडक्ट की तरफ, तो वो भी फ्यूचर में कंपनी के जो प्राइस है उसको काफ़ी ऊपर लेके जाएगा, क्योंकि जब तक वो चीज़ें नेट प्रॉफिट में दिखना स्टार्ट नहीं होगी शेयर होल्डर्स जो मार्केट के अंदर उसका सेंटीमेंट पॉजिटिव नहीं होगा। एंड जैसे ही एफ वाई ट्वेंटी थ्री के अंदर वो चीज़ें प्रॉफिटेबल होगी, उस चीज़ के थ्रू रेवेन्यू आने लगेगा, तो वो चीज़ें सेंटीमेंट को बदलेगी एंड जो प्राइस है कंपनी का वो भी फाइनली ऊपर जाएगा। करंटली भी कंपनी अपना जो फ्री कैश फ्लो है जनरेट कर पाने में कैपेबल है। मैनेजमेंट को काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है, फोर टू फाइव डिकेड्स का एक्सपीरियंस है इस पर्टिकुलर फील्ड में, तो उस टाइप से भी ये कंपनी अच्छी नज़र आती है। तो कैसा लगा आपको ये एनालिसिस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं एंड इसी टाइप के और एनालिसिस के लिए आप चैनल को फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching this video.